Hello friend, welcome to my channel green life. देखिए मेरे गार्डन में आज कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। यह थम्बजिया का प्लांट है फ्रेंड। कुछ दिन पहले ही मैं टिप की कटिंग कर दी थी क्योंकि वो बहुत फैल गया था और इसको बुसी करने के लिए मैंने टिप की कटिंग कर दी थी। और देखिए अभी यह कितना फ्लावरिंग कर रहा है। आज मैं शेयर करूंगी आपसे फ्रेंड क्लाइमेटीज, जिसे RANJAI भी कहते हैं, इसके प्लांट के बारे में मैं आज आपको बताऊंगी। देखिए यह वाइन होता है और गुच्छों में फ्लावरिंग करता है। इसकी खुशबू फ्रेंड बहुत तेज़ होती है। अगर इसे आप इंट्रेंस में लगाइएगा तो आपके घर में यह खुशबू से भर देगा, पता ही नहीं चलेगा कि इतनी खुशबू कहाँ से आ रही है। यह मधुमक्खियों की पतंगों को बहुत ही अट्रैक्ट करती है। यह वाइन होता है फ्रेंड, इसीलिए इसे सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है। अगर इसे गमले में लगाइएगा तो हाइट मेंटेनेंस करने के लिए इसे सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है और इसे बुसी कटिंग करते रहने से यह छोटा ही प्लांट चारों तरफ से फ्लावरिंग से भर जाता है। मैं नर्सरी से छोटा सा प्लांट लाई थी फ्रेंड। अगर ये आप छोटा सा प्लांट किसी भी फ्लावरिंग प्लांट का है या कोई भी प्लांट अगर आप छोटा लाइएगा तो उसका कॉस्ट फ्रेंड कम पड़ता है, और वही आप मैच्योर्ड प्लांट लाइएगा तो उसका कॉस्ट अधिक पड़ता है। मैं तीस रुपया में यह छोटा सा प्लांट इसी साल में अपने गार्डन में ऐड की हूँ। आप चाहे तो इसे कटिंग से भी आसानी से लगा सकते हैं। इसकी मोटी टिप लीजिएगा, देखिए इस तरह की मोटी अगर आप ब्रांच लीजिएगा तो आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है। यह फरवरी से फ्लावरिंग करता है फ्रेंड, कम से कम यह नवंबर तक फ्लावरिंग करता है और अक्टूबर नवंबर में इसके सीड्स भी ब्लैक कलर के होते हैं। आप सीड्स से भी इसे ग्रो कर सकते हैं, लेकिन कटिंग से लगाना इसे बहुत ही आसान होता है। विंटर का समय इसका डोरमेंसी का टाइम होता है, उस समय इसमें फ्लावरिंग होती है और न ही इसमें किसी प्रकार का कोई ग्रोथ होता है। यह फुल सन में रहने वाला प्लांट है और इसे बहुत सारे लोग इसे मेन गेट में भी लगाते हैं। अगर ये इसे आप मेन गेट में लगाइएगा तो ये झूमर की तरह चारों तरफ फैल जाता है और देखने में फ्लावर से भर जाता है। मिट्टी की बात करें फ्रेंड तो इसके लिए वेल्डर मिट्टी बनाइएगा और ये फ्लावरिंग प्लांट है, इसीलिए इसमें महीना में एक बार कम से कम इसमें खाद ज़रूर दीजिएगा। अगर इसे ज़मीन में लगाइएगा तो फ्रेंड उतनी देखभाल की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन अगर आप इसे गमले में लगाइएगा तो कम से कम पंद्रह दिन में एक बार इसमें फर्टिलाइज़र ज़रूर दीजिएगा। फर्टिलाइज़र में फ्रेंड आप इसमें ऑनियन पिल्स, किचन वेस्ट वगैरह कुछ भी डाल सकते हैं। इसमें किसी प्रकार का ज़्यादा इंसेक्ट का तो अटैक नहीं होता है, लेकिन फिर भी अगर हो जाए तो पंद्रह दिन में या एक महीना में एक बार इसमें इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करते रहिएगा, जिससे कि इसमें किसी प्रकार के इंसेक्ट का अटैक इसमें नहीं, नहीं हो। रेनी सीजन में फ्रेंड सब में यही प्रॉब्लम होता है कि ज़्यादा पत्तियों में ही इंसेक्ट अटैक करता है। देखिए मेरे पास ये है कॉस्कॉम का प्लांट। देखिए सभी में इंसेक्ट का अटैक हुआ है और पत्तियाँ सब सब में कीड़ा खा गया है। इसीलिए पंद्रह दिन में एक बार कम से कम इसमें स्प्रे करते रहिएगा तो किसी प्रकार का इंसेक्ट का अटैक नहीं होने से आपका प्लांट हेल्दी रहेगा। थैंक यू फ्रेंड, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। Thank you friend, bye bye, happy gardening.